नमस्कार, स्वागत है आपका News 69 में। मैं हूं आपके साथ अंकिता और बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर। यासिर हसनात के निवास पर हुई बैठक। इस बैठक में उत्तर विधानसभा के भविष्य को लेकर चर्चा हुई। आप सभी जानते हैं कि इस समय नौ लोगों ने नामांकन पत्र प्राप्त किए हैं। उत्तर में घमासान ज्यादा हो गया है, ऐसे में जनता और कार्यकर्ता असमंजस में है, क्या करे क्या ना करे। इसमें यासिर हसनात ने जनता एवं कार्यकर्ताओं से विनम्र अपील की है। उन्होंने कहा है कि अभी वक्त खामोशी अख्तियार करने का है। आगामी तीन तारीख को थोड़ी स्थिति साफ हो जाएगी, फिर एक नया माहौल बनेगा, फिर जनता फैसला लेगी कि उसे इस बार क्या करना है। ऐसे में एक बात तो साफ नजर आती है कि लोकतंत्र के अंदर अपना अधिकार रखने का सभी को अधिकार होता है और चुनाव लड़ने का भी आम आदमी का अधिकार है। भोपाल का इतिहास रहा है कि कई बड़े लीडरों ने निर्दलीय ही लड़ाई लड़ी, बाद में उन्होंने कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन किया, फिर कुछ इतिहास के झरोखे से ऐसे ही हालात सामने आ गए हैं। दूसरी ओर उत्तर भोपाल एक समस्याओं का गढ़ बना हुआ है। ना फ्लाईओवर है, ना अस्पतालों की हालत सही है, ना खेलने के लिए पार्क है, और तो और अभी तक किसी ने घोषणा पत्र भी नहीं जारी किया है कि हम उत्तर भोपाल की दिशा दशा कैसे बदलेंगे। बहरहाल युवा यासिर हसनात ने जनता एवं समस्त कार्यकर्ताओं से धैर्य बरतने के लिए कहा है। उनके निवास पर हुई बैठक में उत्तर भोपाल की चिंता करने के लिए कई गणमान्य लोगों ने हिस्सा लिया। मीडिया कर्मी भी बड़ी संख्या में उपस्थित रहे। भोपाल से News 69 के लिए आदिल खान की रिपोर्ट।
आपने एक मुद्दा उठाया है और क्या है?
देखिए, आज इस बैठक या इस मीटिंग को अपने साथियों को बुलाने का मौजू ये था कि इस वक्त कई लोग निर्दलीय कांग्रेस पार्टी से ही जो टिकट मांग रहे थे वो दावेदारी कर रहे हैं और इलेक्शन लड़ने की तैयारी में है। ये सारे ही लोग हमारे बीच के ही लोग हैं और कहीं ना कहीं बहुत डिजर्व करते थे ये सारे ही लोग, अपने अपने लेवल पे टिकट मिले इनको। सभी की बहुत कुर्बानी है, बहुत वक्त सबने दिया है कांग्रेस पार्टी के साथ, लेकिन वो कांग्रेस के कैंडिडेट से सेटिस्फाइड नहीं है, इसलिए निर्दलीय वो मैदान में है। तो हमारे जितने भी लोग हैं, जो वर्कर्स हैं, वो सभी और काफ़ी इख्तलाफ एक दूसरे के साथ हो रहे हैं। हर इंसान ये कह रहा है कि मैं चुनाव लड़ूंगा, हर इंसान ये कह रहा है कि आखिरी दिन तक लड़ूंगा और बैठूंगा नहीं और ये करूंगा और वो करूंगा। तो मेरा ये कहना है कि किसी के साथ अभी कोई पार्टी ना बने, ये मेरा मशवरा है सभी साथियों से कि कोई किसी के साथ पार्टी ना बने। पार्टी आप बने पाँच तारीख के बाद। किस तरह पा-, पाँच तारीख के बाद चुनाव भोपाल शहर में होगा, कौन-कौन मैदान में होगा, कौन कितनी ताकत से लड़ेगा, उस हिसाब से अपनी रणनीति तय करें सारे लोग और, अ, किस डायरेक्शन में ये इलेक्शन जाएगा ये हम पाँच के बाद ही समझ पाएंगे, क्योंकि समन्वय का काम शुरू हो जाएगा। तो कई साथी ऐसे हैं जो लोगों का मानना है कि दिग्विजय सिंह जी मना लेंगे, जो कि वो समन्वय का काम करते हैं हर बार ही, पिछली बार भी उन्होंने किया था।
तो पाँच से पहले कोई फैसला ना लें, पाँच के बाद अपना फैसला लें कि किस डायरेक्शन में चुनाव जाए और किस तरह हम सबको आगे काम करना है।
मुखालफत लगातार हो रही है, दो ही कैंडिडेट को सीट दी गई मुस्लिम में से।
जी।
अब जब मुखालफत हो रही है तो क्या लगता है आपको चुनाव किस ओर जाएगा?
देखिए, चुनाव तो किसी भी ओर जा सकता है। अभी इस वक्त जो हालात हैं हम सब उन हालातों से वाकिफ़ हैं। चुनाव किसी भी डायरेक्शन में जा सकता है, बहुत नाजुक चुनाव है ये। और जहाँ तक माइनॉरिटी का सवाल है, आ, मेरा ऐसा मानना है कि कम से कम बुरहानपुर एक ऐसी सीट है जहाँ पे और एक मुस्लिम कैंडिडेट को कांग्रेस टिकट दे सकती थी और दिया जाना चाहिए था। और अभी भी अगर वहाँ बदलाव हो सकता है, अगर कुछ गुंजाइश है, तो वहाँ पे एक अच्छे मुस्लिम प्रत्याशी को टिकट दिया जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ से पहले भी एक मुस्लिम विधायक रह चुके हैं।
इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तब तक के लिए धन्यवाद।